Hey guys, welcome to ideal tech guru. मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप अपने morpho को घर बैठे रिचार्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करें उनसे पहले चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों वैसे आप लोगों को पता ही होगा कि morpho जो है आज के इस डिजिटल टाइम में कितना ज़रूरी हो गया। अगर आप कोई भी लेन देन करते हैं बैंक से तो इस समय आपको morpho का बहुत ही एक इम्पोर्टेंट है अपने आप में। तो ऐसे में अगर आप जो है इस morpho को ख़रीदते हैं तो आपका अगर वैलिडिटी ख़त्म हो जाता है तो आप नया morpho लेने जाए उससे अच्छा है कि आप उसी morpho में जो है अपना रिचार्ज कर सकते हैं। तो चलिए वन बाय वन हम प्रोसेस बताते हैं कैसे उस morpho में आप रिचार्ज करेंगे यहाँ पे। तो इसके लिए सबसे पहले जो है आप अपने सिस्टम में एक जो है ब्राउजर ओपन कर लेंगे। यहाँ से चलिए हमने क्रोम ब्राउजर ऑन किया है और इसके सर्च बार में आपको सर्च करना होगा rd service. तो यहाँ से सर्च कर लेंगे आप rd service और जो हमारा पहला नंबर का लिंक है इस लिंक पे आप आ जाएंगे। हो सकता है ये लिंक आपको सेकेंड नंबर में दिखे, पहले नंबर में कोई आपके पास जो है ऐड आ जाए morpho रिगार्डिंग। यहाँ पे आने के बाद आपको जो है अपना वैलिडिटी चेक करना है, आपका morpho जो है अभी वैलिड है कि नहीं। तो वैलिडिटी चेक करने के लिए आप जो है चेक वैलिडिटी पे आएंगे और यहाँ से आप जो है अपना morpho का सीरियल नंबर देंगे। सीरियल नंबर जो है आपके morpho के बैकग्राउंड में दिख जाएगा। आप जो morpho यहाँ पे रिचार्ज करने वाले हैं उसके बैकग्राउंड में सीरियल नंबर लिखा होगा और उसी के सामने जो सीरियल नंबर है वो आप यहाँ पे पहले फिल करेंगे। चलिए हम यहाँ पे सबसे पहले अपना सीरियल नंबर फिल करते हैं और अगर आप यहाँ पे सीरियल नंबर जो है फिल कर लेते हैं तो यहाँ पे एक सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा। देखिए अगर सीरियल नंबर अगर वैलिड होगा तो यहाँ पे दिखा देगा। एक बार और इस सबमिट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए डिवाइस का स्टेटस दिखा देगा कि डिवाइस जो है अभी वैलिड है लेकिन वाइट लिस्टेड है, मतलब कि ये अभी वर्केबल नहीं है। तो अब जो है आप यहाँ पे पहले ये चेक करेंगे कि हमारा जो डिवाइस है वो वैलिड है कि नहीं, वर्केबल है कि नहीं। उसके बाद आपको फिर से यहाँ पे बैक आ जाएंगे। अगर डिवाइस अगर वैलिड है तो यहाँ से बैक आने के बाद इस बार हमको रजिस्टर्ड या रीन्यू पे हमको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे तीन स्टेप में जो है हमारे morpho का रिचार्ज हो जाएगा। सबसे पहले स्टेप में हम एनालिसिस करेंगे डिवाइस का और दूसरे में हमको लॉगिन करना होता है। अगर आप यूजर आईडी और पासवर्ड बनाए तो वहाँ से लॉगिन कर लेंगे, अदरवाइज वहाँ पे आपको अपना नया अकाउंट क्रिएट करना होता है और तीसरे में आपको पेमेंट करना होता है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना होता है। तो यहाँ पे rd service खरीदने के लिए बाय rd service पे आप आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको अपने डिवाइस का जो है डिटेल फिल करना होता है। सबसे पहले आप जो है कितने साल के लिए इसे बाई करना चाहते हैं यहाँ से आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, एक साल, दो साल, मैक्सिमम आप जो है तीन साल का इसे बाई कर सकते हैं। जितने साल आप यहाँ पे बाय करेंगे इसका जो है यहाँ पे देख लीजिए rd service का चार्ज दिखेगा और साथ में जो भी जीएसटी कटेगा वो आपको अलग से पे करना पड़ेगा। यहाँ से आप जो है ईयर चूज कर लेंगे और नीचे जो है यहाँ पे आप अपना डिवाइस का सीरियल नंबर डाल देंगे और डिवाइस का मॉडल डाल देंगे जो कि आपके डिवाइस के बैकग्राउंड मतलब कि पीछे में रहेगा। तो यहाँ से सीरियल नंबर और मॉडल सेलेक्ट करने के बाद ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले दोनों चीज़ फिल करते हैं। जब आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। तो यहाँ से इसका जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है इसे I accept और यहाँ से चेकआउट पे क्लिक कर देंगे।
चलिए यहाँ पे हम चेकआउट पे क्लिक करते हैं। अगर यहाँ पे आपने पहले अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन किया है, कभी बनाया है, तो यहाँ पे आप जो है वो डाल के यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। और आप पहली बार अगर यहाँ पे रिचार्ज कर रहे हैं तो क्रिएट अकाउंट पे आएंगे, न्यू यूजर आप यहाँ पे क्रिएट करेंगे। उसके लिए आपको यहाँ पे अपना जो है ईमेल आईडी फिल करना होता है। उसके बाद उस पर एक ओटीपी जाएगा तो वो वेरिफिकेशन आपको करवाना होता है। चलिए यहाँ से हम सबसे पहले ईमेल आईडी फिल करेंगे और सेंड ओटीपी पे हम क्लिक करेंगे। तो इस ईमेल आईडी पे मैंने ओटीपी जो है सेंड कर दिया है। देख लीजिए यहाँ पे आप जो ओटीपी आया है वो इंटर ओटीपी में डाल के यहाँ से आपको वेरीफाई करना होता है अपने ये ईमेल अकाउंट को। तो चलिए यहाँ पे हम सबसे पहले ओटीपी फिल करते हैं, देन हम वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे जो है हमने मोबाइल नंबर से जो है यहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया है, क्योंकि हमको ईमेल पे जो है ओटीपी नहीं आ रहा। तो अगर आपका भी नहीं आ रहा है तो आप भी मोबाइल नंबर पर जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है और यहाँ पे लास्ट नेम डालना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे अगर मोबाइल नंबर से क्रिएट किए होंगे अपने अकाउंट को तो। तो चलिए यहाँ से जो हम ईमेल आईडी फिल करते हैं। और अगर आप ईमेल आईडी से अगर फिल किए होंगे, अपना अकाउंट क्रिएट किए होंगे, तो आपको ऊपर में मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे दोनों में से एक चीज़ यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड बनाना होता है, जिसमें आपको स्पेशल कैरेक्टर हर चीज़ जो है यहाँ पे देख सकते हैं वो क्रिएट करके आठ अंक का पासवर्ड आपको यहाँ पे बनाना होता है। तो यहाँ पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद आपको नीचे जो है ये दोनों पार्ट को चाहे तो आप सेलेक्ट भी कर सकते हैं, अदरवाइज इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। यहाँ से अगर आप चाहते हैं सेलेक्ट कोई प्रोवाइडर यूज कर रहे हैं तो वो यूज कर सकते हैं और उसका पार्टनर कोड आप दे सकते हैं अगर उसका पार्टनर है तो। अदरवाइज इस टर्म को जो है आप यहाँ पे छोड़ के आगे जो है I accept read see agree and accept the terms and condition इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्रिएट पे करना है। तो यहाँ पे चलिए हम क्रिएट पे क्लिक कर दिए और उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए यहाँ से अगर अपना पासवर्ड सेव करना चाहते हैं तो कर लीजिए, अदरवाइज यहाँ पे अगर आपका जीएसटी नंबर है तो वो फिल करेंगे, नहीं तो आप जो है अपना नीचे बिलिंग एड्रेस फिल करेंगे। एड्रेस में आपको अपना नाम डालना होता है और कोई कंपनी है तो वो दीजिए, यहाँ पे ऑप्शनल है वो चीज़। उसके बाद नीचे एड्रेस डालना होता है, यहाँ से आप अपना एड्रेस फिल कर लेंगे और एड्रेस के साथ नीचे पिन कोड, डिस्ट्रिक्ट और सिटी जो है आपको चूज करना है, कंट्री और स्टेट, वो सारा कुछ आपको चूज करना है। और नीचे जो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर फिल कर देंगे, जो भी आप बिलिंग एड्रेस में मोबाइल नंबर देना चाहते हैं। तो ये मोबाइल नंबर आप चाहे तो चेंज भी कर सकते हो, जिस मोबाइल नंबर से आप जो है लॉगिन किए उस मोबाइल नंबर से यहाँ पे आप दूसरा मोबाइल नंबर भी दे सकते हैं, अदरवाइज आप जो है वही मोबाइल नंबर भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम सबसे पहले मोबाइल नंबर फिल कर लेते हैं। उसके बाद हम कंटिन्यू टू पेमेंट पे जाएंगे, जहाँ कि हमको अपना पेमेंट करना होता है। तो आप ऊपर में देखें कि आपको कितना पेमेंट करना होता है, जीएसटी चार्ज के साथ आपको दिख जाएगा। तो यहाँ से आप जो है कंटिन्यू टू पेमेंट पे जाएंगे और यहाँ पे एक बार कंफर्म हो जाइए हर चीज़ की, आपका कॉन्टैक्ट, बिलिंग एड्रेस, अमाउंट देख लीजिए कितना है। आप अपना जो है ब्रांड नेम और सीरियल नंबर हर चीज़ चेक कर लेंगे और आपको यहाँ पे टैक्स दिखा देगा कितना टैक्स लग रहा है। तो हर चीज़ अगर आप एग्री है, चाहते हैं हर चीज़ है, तो थोड़ा सा आपको स्क्रीन को नीचे लेके आना है। तो यहाँ पे हर चीज़ पहले सही से चेक कर लीजिए। खासकर आप अपना सीरियल नंबर और ब्रांड नंबर ज़रूर चेक कीजिएगा अपने morpho का। तो अगर चेक कर लेते हैं तो आपको थोड़ा सा स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। तो चलिए यहाँ से हम थोड़ा स्क्रीन को नीचे की तरफ लेके आते हैं। तो नीचे लाएंगे तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको कंप्लीट ऑर्डर का। तो आप जो है कंप्लीट ऑर्डर ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप पेमेंट किस थ्रू करना चाहते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड या यूपीआई, जिससे भी आप अपना पेमेंट करना चाहते हैं तो वो पेमेंट आपको यहाँ से चूज करना होगा। तो यहाँ से जो है आप अपना पेमेंट मेथड चूज कर लेंगे। चलिए यहाँ हमने जो है डेबिट कार्ड के थ्रू गया है, तो यहाँ पे कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट और सीवीवी और क्या नाम है हमारे कार्ड पे वो डाल के हम प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम ये सारा फिल करते हैं और आगे का जो स्टेप है डायरेक्ट हम ओटीपी वाले पे जाते हैं। यहाँ पे आपको अपना ओटीपी डाल देना है। जो भी बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे ओटीपी डाल के इसे सबमिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ से जो है चलिए हम सबमिट पे क्लिक करेंगे ओटीपी डाल के। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, फाइनल स्टेप करेंगे सबमिट, तो आपका जो नेट स्पीड है वो सही होना चाहिए और आप इस पेज को रिफ्रेश नहीं करेंगे, ये चीज़ याद रखिए। हर चीज़ ऑटोमेटिक होगा और आपका सिस्टम भी ऑफ नहीं होना चाहिए, ये चीज़ ये सारा कुछ का ध्यान रखेंगे, नहीं तो आपका पेमेंट जो है फंस सकता है। तो इसमें ये ऑटोमेटिक हर चीज़ करके हमको देगा, आपको कुछ नहीं करना है इस प्रोसेस में, थोड़ा सा आपको बस वेट करना होता है। ना पेज को रिफ्रेश कीजिए ना आपका नेट स्पीड जाना चाहिए यहाँ पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका जो पेमेंट है वो कंफर्म दिखा देगा और इसे चाहे तो आप जो है सेव भी कर सकते हैं अपने सिस्टम में पीडीएफ के रूप में। इसके लिए कंट्रोल पी प्रेस कीजिए और यहाँ से जो आप सेव या इसे प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ से चलिए हम इसे सेव कर देते हैं। तो ये था एक सिंपल सा तरीका जिसके मदद से आपने सीखा कि कैसे जो हम morpho को रिचार्ज करते हैं। अगर कोई डाउट रहता है आपको तो कमेंट करके बताइए और साथ ही चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।